ये है टाटा मोटर्स का शेयर, जो शेयर का प्राइस है यहाँ पर नाइन हंड्रेड थर्टी टू रुपये पॉइंट ट्वेंटी पैसे है और इस शेयर में आज हमें three point forty two percent तक के नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। अब ये रिटर्न्स यहाँ पर ऐसे क्यों देखने को मिल रहे हैं, टाटा मोटर्स में इतनी गिरावट क्यों हो रही है, तो उसके पीछे का एक मेजर कारण है, इसको लेकर यहाँ पर न्यूज़ आई है। तो यहाँ पर देखेंगे वो न्यूज़ क्या है। इससे पहले डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसके थ्रू अगर आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहे तो यहाँ पर इसके थ्रू आप जो है ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पर इस शेयर के वन मंथ के रिटर्न्स की। तो वन मंथ में शेयर में जो है फोर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट तक के नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। और अभी यहाँ पर देख लेते हैं इस शेयर के यहाँ पर टोटल सेल्स की। तो यहाँ पर टाटा मोटर्स की टोटल सेल जो है यहाँ पर इसके बारे में रिपोर्ट आई है। तो देखते हैं यहाँ पर कि क्वार्टर टू से पहले यहाँ पर जो है इनकी कितनी सेल्स देखने को मिली है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि दो लाख पंद्रह हज़ार चौंतीस की यहाँ पर जो है यूनिट इनकी टोटल सेल हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सीवी सेल्स है वो अराउंड 84,281 यूनिट्स थी और जो कि यहाँ पर माइनस नाइनटीन बताया जा रहा है। पीवी सेल्स यहाँ पर पैसेंजर व्हीकल की सेल्स यहाँ पर वन लाख थर्टी थाउजेंड है, जो कि छः परसेंट यहाँ पर कम बताया जा रहा है। वैसे ही यहाँ पर यूएसबी फर्म की रिपोर्ट की वजह से इस शेयर में गिरावट देखने को मिली थी और अब यहाँ पर इस शेयर की सेल्स यहाँ पर लगातार घट रही है, तो इस वजह से भी यहाँ पर जो है नेगेटिव न्यूज़ है। और यहाँ पर डोमेस्टिक सेल्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर quarter two F Y twenty four में यहाँ पर टू लाख थी, जो अब यहाँ पर quarter two F Y twenty five में two lakh nine thousand eight hundred sixty one हो गई है। यानी कि यहाँ पर जो है सितंबर 2023 में eighty two thousand twenty three sales थी और अब यहाँ पर घटकर sixty nine thousand six hundred ninety four यहाँ पर सेल्स हो गई है, यानी कि ग्यारह परसेंट तक यहाँ पर जो है सेल्स कम हुई है। अब यहाँ पर देख लेते हैं जो टोटल यहाँ पर जो है इनकी सेल्स देखने को आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एच वी ट्रक पहले बारह हज़ार यहाँ पर बिके थे, अब नौ हज़ार हो गए हैं। और वहीं I L M C V truck छः हज़ार से पाँच हज़ार हो गए हैं। पैसेंजर जो कैरीज जो है थ्री थाउजेंड से अब जो है three thousand one hundred one हो गए हैं। और यहाँ पर टोटल सी वी जो है thirty nine thousand sixty four से अब जो है thirty thousand sixty thirty thousand thirty two यहाँ पर हो गए हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर सेल्स देख सकते हैं यहाँ पर गिरावट में देखने को मिली है। और इधर भी यहाँ पर जो है गिरावट में देखने को आई है minus twenty eight percent, minus sixteen percent, minus seven percent.
और यहाँ पर बता दें कि ये लोग कह रहे हैं कि सितंबर 2024 में 14,190 यूनिट यहाँ पर सेल हुई है, जबकि यहाँ पर 2023 के सितंबर में 18,577 यूनिट सेल हुई थी। और क्वार्टर टू यहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी फाइव में thirty seven thousand three hundred seventy unit sale हुई है। और यहाँ पर कंपेयर करें quarter two F Y twenty twenty four से तो ये यहाँ पर कम देखने को मिला है। वही अब यहाँ पर सेल्स के बारे में बात हो रही है कि इनकी सेल्स यहाँ पर जो है पीवी डोमेस्टिक की सेल यहाँ पर मतलब पैसेंजर व्हीकल्स की सेल 44,000 से 41,000 यहाँ पर हो गई है। और यहाँ पर जो है गिरावट भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा माइनस में देखने को आई है। अब यहाँ पर देख लेते हैं तो यहाँ पर एनालिस्ट को देखें तो उन्होंने इस शेयर में 78% तक की बाइंग यहाँ पर बोल रखा है और यहाँ पर 9% लोगों ने होल्ड करने के लिए कहा है, 13% लोगों ने सेल करने के लिए। और यहाँ पर वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा है। जो वॉल्यूम है वो यहाँ पर वो 1 करोड़ तक की है, जो कि काफ़ी यहाँ पर ज़्यादा है। और यहाँ पर टारगेट की बात करें तो यहाँ पर जो शेयर है वो यहाँ पर अपने 1200 रुपये के टारगेट से नीचे आ गया है। और यहाँ पर जो 1200 रुपये का टारगेट है शेयर ने जुलाई के आसपास यहाँ पर जो है हिट कर लिया था। और आप देख सकते हैं अभी जो शेयर है वो यहाँ पर करंट जो है 930 रुपये के अराउंड चल रहा है, तो काफ़ी सस्ता यहाँ पर शेयर देखने को मिल रहा है अभी। तो बाय करना चाहे तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से आप यहाँ पर बाय जो है कर सकते हैं। और बाकी रेजिस्टेंस लेवल से तो नीचे ही अभी है यहाँ पर शेयर, तो बाय करना चाहे तो आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से बाय कर सकते हैं।